Hi guys, welcome back to Unexplored Literature. तो आज से आपकी मिड एंट्री प्रोसेस स्टार्ट हो गई है और DU ने आपको वैकेंट सीट्स का भी पूरा एक लिस्ट दे दिया है, जहां पे आपको पता लगेगा कि किस कोर्स में कौन से कॉलेज में कितनी सीट्स हैं जो वो खाली हैं। वहाँ पे आपको पूरा एक कॉलम मिल जाएगा कि अनरिजर्व्ड कितनी है, कश्मीरी माइग्रेंट के लिए कितनी है, सिंगल गर्ल चाइल्ड, ये सारी कैटेगरीज आपको मिलेंगी, S C N S T everything. तो आप सबसे पहले ये देखिएगा कि कहाँ पे कौन से कॉलेज में आपके अकॉर्डिंग वो सीट्स खाली हैं, तभी आप अपनी प्रेफरेंस लिस्ट बनाइएगा। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, सबसे पहले आप अपना पोर्टल खोलेंगे, C S S portal. तो C S S portal को जब आप खोलेंगे वहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा मिड एंट्री का, उसको आप क्लिक करके दोबारा से उस फॉर्म को भरेंगे जहाँ पर भी आपकी मिस्टेक हुई थी, वो सारी चीज़ें आपको करेक्ट करनी है। और इस प्रोसेस में कोई भी अप्लाई कर सकता है जिसको भी एडमिशन चाहिए, जिसका किसी भी स्टेप में गलती हुई थी, या तो वो पहले ही स्टेप में हो या फिर बाद में कुछ भी प्रेफरेंस लिस्ट बनाते वक्त what ever the mistake was, आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। नाउ द थिंग इज़ कि जो ये लिस्ट आई है वैकेंट सीट्स की, उसको मैंने बड़े ध्यान से एनालाइज किया तो वहाँ पे अब ज़्यादा अच्छे कॉलेजेस में सीट्स नहीं बची हैं, सिर्फ हिंदी ऑनर्स रह गया, संस्कृत, कुछ ऐसे कोर्सेज में सीट्स हैं, उर्दू ऑनर्स। तो अगर आप कुछ और कोर्स लेना चाहते थे, फॉर एग्जांपल अगर आपका प्रेफरेंस था पॉलिटिकल साइंस ऑनर्स या फिर इंग्लिश ऑनर्स, तो don't run for the colleges कि हाँ भाई मुझे इस कॉलेज में सीट मिल रही है तो कुछ भी ले लूँ, ये नहीं होना चाहिए आपका थॉट प्रोसेस। बल्कि drop would be a better opportunity for you कि आप एक ड्रॉप लें। एक बेटर सजेशन यही रहेगा कि आप या तो किसी और कॉलेज में ले लें या फिर आप एक ड्रॉप ले लें। You don't have to take in कोई रैंडम सा कॉलेज, क्योंकि वो कोर्स जो भी आप चुन रहे हैं वो आपको लाइफ टाइम इम्पैक्ट करने वाला है। एंड अब तो बी ए भी जो आपकी ग्रेजुएशन है वो भी चार साल की है, तो ये आपका बहुत ही वाइज डिसीजन होना चाहिए कि किस तरीके से आप चूज़ करते हैं आपके कोर्स को। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कुछ कॉलेजेस हैं जैसे मिरांडा हाउस हो गया या फिर बहुत सारे स्टीफन कॉलेज, नॉर्थ कैंपस के जो भी हमारे कॉलेजेस हैं उनमें तो कोई भी सीट नहीं बची है। कुछ कोर्सेज में सिर्फ सीट्स हैं, जैसे कि हिंदी में है, एक आधी संस्कृत में मिल जाएगी, वो भी रैंडमली है, ठीक है, वो अनरिजर्व में मिलेंगी आपको एक दो। तो सिर्फ कश्मीरी माइग्रेंट के लिए, सिंगल गर्ल चाइल्ड के लिए आपको एक आधी सीट दिख जाए तो ठीक है, otherwise those are in reserved category, जो एस सी एस टी में वो अपनी सीट्स को देखें, या फिर जो अनरिजर्व कैटेगरी वाले भी हैं वो भी सिर्फ इस चीज़ को देखिए कि आपका प्रेफर्ड कोर्स आपको मिल रहा है या नहीं मिल रहा है। क्योंकि अगर आप ब्लाइंडली इस चीज़ को देखेंगे कि ठीक है हमने सिर्फ DU लेना है और किसी भी तरीके से मिल जाए, तो I am repeating it again and again, ये बहुत ही आपका गलत डिसीजन होगा। And one more thing in mind कि आपको कुछ चीज़ें दिमाग में रखनी होती हैं जब भी आप DU के पर्सपेक्टिव से सोचते हैं। देखो सारे कॉलेजेस DU के सेम नहीं हैं, बहुत फ़र्क है नॉर्थ और साउथ कैंपस में, और साउथ के भी कुछ कॉलेजेस अच्छे हैं, लेकिन द थिंग इज़ कि क्राउड का फ़र्क होता है। Delhi University में बेसिकली आप जब एडमिशन लेते हैं, दैट इज़ नॉट बिकॉज कि वहाँ पे कुछ और ही पढ़ाया जा रहा है, वहाँ पे क्राउड का, एक्सपोजर का, ये सारी चीज़ें काफ़ी मायने रखती हैं। एंड अगर आप किसी भी ऐसे रैंडम कॉलेजेस में लेंगे तो आपको वही मेन चीज़ नहीं मिल पाएगी, तो फिर कोई तुक नहीं बनता है कि आप ले लेते हैं ऐसे ही एडमिशन। सो बेटर इज़ कि आप एक अच्छा कॉलेज लें, एक अच्छा कोर्स लें। अगर आप कॉलेज भी नहीं देखते हैं तो एटलीस्ट कोर्स को तो देखिए, because you have to study that thing. आपको लास्ट तक उस चीज़ को पढ़ना है, उसमें पास भी होना है। तो ये चीज़ें आपको दिमाग में रखनी होती हैं तब भी आप जब एक एडमिशन लेते हैं। So be wise and choose your college life wisely, क्योंकि ये आपके पूरे लाइफ का डिसीजन है। ऑलराइट, सो किसी भी तरीके का अगर आपको असिस्टेंस चाहिए तो we are here. You can also ask your questions in the comment box. तो जिसको कॉलेज मिल रहा है तो कॉन्ग्रेचुलेशंस टू यू ऑल, जिनको नहीं मिल रहा है तो उनको भी कुछ ज़्यादा दुखी होने की ज़रूरत नहीं है। एक दो महीने का होता है ये चीज़ कि हाँ वी गॉट दिस कॉलेज, बाद में एवरीथिंग विल बी नॉर्मलाइज्ड। अभी आपको लग रहा है कि DU नहीं मिलेगा तो पता नहीं क्या हो जाएगा, but you will you know gradually learn this thing. आप इस चीज़ को समझेंगे लास्ट तक कि ये चीज़ें ज़्यादा मायने नहीं रखती हैं। अगर आप एक अच्छा कोर्स और अपना कॉलेज प्रेफर्ड लेंगे तो ही वो चीज़ें अच्छी होंगी, अदरवाइज़ उन चीज़ों का कोई भी फ़ायदा नहीं है। ऑलराइट, तो आपको फिर भी कोई डाउट आता है तो आप पूछ सकते हैं। और यू वोंट मी कि मैं प्रेफरेंस, अ, जो लिस्ट है आपका वो बताऊं आपको कौन से कॉलेज में सीट्स बाकी हैं, किस तरीके से पूरा प्रोसेस आपको करना है, तो वो भी आप बता सकते हैं कमेंट बॉक्स में, उसमें भी आपकी पूरी पूरी हेल्प की जाएगी। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।